Hello friends, welcome back to my YouTube channel. आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूंगी विटामिन सी सीरम जो बनाने में बहुत ही ज़्यादा आसान है और उसके फ़ायदे मैं बताऊंगी और कौन सी स्किन वालों को वो नहीं लगाना चाहिए वो भी मैं बताऊंगी और इसके लगाने से आपको क्या फ़ायदे होंगे। अगर आपके चेहरे पर पिगमेंटेशन की समस्याएँ या दाग धब्बे हैं वो जा नहीं रहे हैं तो इस सीरम को लगाने से बहुत ही जल्द 15-20 दिन में ही आपको इसके अच्छे रिजल्ट मिलना स्टार्ट हो जाएंगे। और चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब और जो साइड में बेल आइकन है उसे भी कर दीजिए प्रेस, ताकि जो भी हम वीडियो अपलोड करें उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। ये सीरम पिगमेंटेशन, एक्ने के निशान जैसी प्रॉब्लम्स को बहुत आसानी से दूर करता है। दरअसल विटामिन सी एक एंटीऑक्सीडेंट होता है जो फ्री रेडिकल्स को न्यूट्रलाइज करता है। विटामिन सी सीरम अपने आप में एंटीऑक्सीडेंट गुणों से भरपूर होते हैं और जो स्किन को नेचुरल तरीके से ग्लोइंग बनाते हैं। ये डैमेज सेल्स को भी रिपेयर करता है। मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगी कि ये आपके स्किन को किस तरह से फ़ायदा पहुंचाता है और इसके बहुत ज़्यादा फ़ायदे होते हैं। स्किन को ये किस तरह से ठीक करता है, रिपेयर करता है, जिससे आपकी जो स्किन है वो पिगमेंटेशन और दाग धब्बों से मुक्त हो सकती है। चलिए आपको इसके फ़ायदे बता देते हैं। विटामिन सी में एंटीऑक्सीडेंट होता है। यूवी रेज से स्किन को जो नुकसान होता है उसमें ये बचाव में आपकी हेल्प कर सकता है, जबकि यूवी रेज को एब्जॉर्ब नहीं करता है। विटामिन सी का काम ये होता है कि यूवी किरणें त्वचा में जो चली गई हैं उनसे होने वाले नुकसान को ये कम करता है। दूसरा इसका फ़ायदा ये है कि विटामिन सी सीरम खुरदरी त्वचा के लिए, अनइवन स्किन टोन है आपका, एजिंग साइन आ रहे हैं, पिंपल्स मार्क्स हैं, डेड स्किन के लिए बेहद ज़्यादा ये फ़ायदेमंद साबित हो सकता है। तीसरा इसका फ़ायदा ये है कि विटामिन सी में एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज़ पाई जाती है, जो स्किन की टोन और बनावट में सुधार करने और स्किन को हाइड्रेट करने में और एजिंग साइन को कम करने में बहुत ज़्यादा ये हेल्प करता है। और इसके इस्तेमाल से लगातार अगर इसका आप इस्तेमाल करते हैं तो स्किन के रंग में निखार आता है, स्किन आपकी बहुत ज़्यादा ग्लोइंग हो जाती है। तो इसे बनाने का सिंपल सा तरीका मैं आपको बता रही हूँ। इसे घर पर भी आप आसानी से बना सकते हैं, मार्केट में तो मिलते ही मिलते हैं, पर जो घर में हम बनाते हैं आप 15-20 दिन तक उसे फ्रिज में स्टोर करके रख सकते हैं। बहुत ही ये ज़्यादा अच्छा होता है। तो चलिए आपको बताते हैं कि इसे किस तरह से बनाया जाता है। और एक बात, जिनकी स्किन बहुत ज़्यादा सेंसिटिव होती है उनको विटामिन सी सीरम का यूज़ नहीं करना चाहिए, क्योंकि उनको इससे एलर्जी हो सकती है। तो बेहतर होगा कि आप इस्तेमाल करने से पहले एक बार इसका पैच टेस्ट करके ज़रूर देख लीजिए। अगर आपकी स्किन टाइप को ये सूट करता है तो आप इसे कंटिन्यू रख सकते हैं, अदरवाइज़ इसको आप ना लगाइए तो बेहतर होगा। सबसे पहले आपने क्या करना है, विटामिन सी टैबलेट मार्केट में बहुत आसानी से मिल जाती है, केमिस्ट शॉप से जाके आप ले लीजिए। तो आपने दो लेनी है टैबलेट और उसे बारीक पीस लेना है। उसके अंदर आपने एक चम्मच मिलाना है गुलाब जल और आधा चम्मच उसमें मिलानी है ग्लिसरीन और एक उसमें एक या दो, अगर आपकी स्किन ड्राई है तो आप दो विटामिन ई के कैप्सूल उसमें ऐड कर सकते हैं। अगर आपकी स्किन ऑयली है तो आप एक ही उसमें ऐड कीजिए। और उसके बाद इन सारी चीज़ों को और लास्ट में हमने डालना है एलोवेरा जेल, ठीक है। दो चम्मच एलोवेरा जेल हो गए, दो टैबलेट्स हो गई विटामिन सी की, एक चम्मच गुलाब जल हो गया, आधा चम्मच ग्लिसरीन हो गई, विटामिन ई के दो कैप्सूल हो गए और दो चम्मच एलोवेरा जेल होगी। अब इन सारी चीज़ों को आपने अच्छी तरह से मिला देना है। दो तीन मिनट फेंटने के बाद आपका जो सीरम है वो तैयार हो जाएगा।
तो और एयर एयर टाइट कंटेनर में इसे आप 15 दिन तक फ्रिज में स्टोर करके रख सकते हैं। ख़त्म हो जाए फिर से बना लीजिए। तो बहुत ही आसान है इसे बनाना। और आप इसे लगाते हैं तो कुछ बातों का आपको ध्यान भी विटामिन सी सीरम लगाने के बाद सनस्क्रीन लगाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, क्योंकि विटामिन सी सीरम लगाने के बाद जो सीरम होता है वो ऑक्सीडाइज़ नहीं होता है, जबकि बिना सनस्क्रीन के सीरम ऑक्सीडाइज़ हो जाता है, जिससे स्किन आपकी पीली नज़र आने लग जाती है।
विटामिन।
इसलिए सीरम के बाद हमेशा सनस्क्रीन लोशन का इस्तेमाल ज़रूर कीजिए। सनस्क्रीन त्वचा के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। आई होप वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल, हेल्पफुल रहेगा। तो फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। Thank you.